सवाल नंबर फर्स्ट दिया गया है कि पाँच सौ रुपये का दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। तो जो चीज़ दिया गया है, आपका मूलधन दिया गया है, मूलधन को हम पी से लिखते हैं, है ना, पाँच सौ रुपये। दर दी गई है, दर को आर से लिखते हैं, ये दिया गया है दस प्रतिशत, और समय दिया गया है, इसको हम यन से लिखते हैं, और ये दिया गया है आपका दो वर्ष। तो सूत्र में आपको लिखना है ए बराबर पी वन प्लस आर बटा में सौ घात यन।
ये देखा।
पिछली प्रश्नावली में हम लोग कर चुके हैं, पी का मान दिया गया है पाँच सौ, वन प्लस आर का मान दिया गया है दस बटे में सौ, घात है दो। निकालेंगे तो ये हो जाएगा पाँच सौ, यहाँ से एक जीरो काट देंगे तो ये हो जाएगा दस एक कम दस और एक ग्यारह बटे में दस, और दो बार इसको लिख देंगे, ग्यारह बटे में दस गुणे ग्यारह बटे में दस, काट देंगे, ये हो जाएगा एक जीरो ये कटा एक जीरो ये, और दो जीरो ऊपर के काट देंगे, ग्यारह का गुणा करके ग्यारह से पाँच में गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा पाँच गुणे ग्यारह गुणे ग्यारह, गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा आपका ग्यारह करें हम एक सौ इक्कीस और पंचे, तो पाँच गुणे एक सौ इक्कीस। तो इस प्रकार से जो आंसर आएगा पाँच एक कम पाँच, पाँच दून दस का जीरो, पाँच कम पाँच एक छः, छः सौ पाँच। कितना आया? छः सौ पाँच रुपये। ये आपका मिश्रधन है और ज्ञात हमको करना है चक्रवृद्धि ब्याज। तो यहाँ पर आप लिख दिएगा चक्रवृद्धि ब्याज बराबर, चक्रवृद्धि ब्याज बराबर होता है ए माइनस पी, यानी मिश्रधन माइनस मूलधन। तो मिश्रधन आपका दिया गया आ गया है छः सौ पाँच रुपये और पाँच सौ रुपये मूलधन दिया गया है, घटाएंगे तो आ जाएगा एक सौ पाँच रुपये। ये आपका है चक्रवृद्धि ब्याज।